आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरी चैनल ब्यूटी एंड हैल्थ टीप्स को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है हाई गाईज वेल्कम टो मा यूट्यूब चैनल ब्यूटी एंड हैल्थ टीप्स फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम बात करेंगी केस्टर ओयल के बारे में यहनिकी अरंडी का देल दोस्तो केस्टर ओयल की health benefits के बारे में मैं बताऊंगी आपको और साथ साथ इससे हुनी वाली नुकसान से कैसे आप बच सकते हैं यहनि कि इसको इस्तेमाल अगर आप कर रहे हैं तो किनके इंसावधानियों को आपने ध्यान में रखना है तो friends complete information के लिए मेरी वीडियो को end तक देखी friends केस्टर ओयल के अंदर ऐसी properties होती हैं जो कि हमारी बहुत सारी problems को दूर करने में helpful होती है जिसे कि कबज के लिए केस्टर ओयल बहुत ही beneficial होता है आपने half spoon केस्टर ओयल लेना है उसको आपने या तो orange juice में add करना है या फिर आप दूद में भी add करके इसे 3-4 दिन तक ले सकते हैं friends बहुत strong होता है ये केस्टर ओयल इसलिए उन कबज के रोगियों को इसका saveन करना चाहिए जिनकी कबज बहुत ही पुरानी हो और किसी भी नुसके को इस्तेमाल करने से कबज दूर ना हो रही हो तो last option आप केस्टर ओयल रखिए guys ध्यान रखना है half spoon लेना है आपने और 3-4 दिन तक ही आपने इसका saveन करना है इससे ज़्यादा दिन तक आपने नहीं लेना है number 2 skin problems को दूर करने में भी केस्टर ओयल बहुत ही beneficial होता है friends under eye dark circles को दूर करने के लिए केस्टर ओयल की two drops को आपने fingers पर लेकर रात को सोने से पहले dark circles पर बहुत ही softly massage करनी है 10-12 दिन में ही आपके dark circles जो है बिल्कुल दूर हो चाहेंगे face massage अगर आप करते हैं तो उससे आपकी skin पर glow आएगा skin tight होगी और acne pimples की अगर mark है आपके face पर तो वो भी इसके इस्तेमाल से दूर हो चाहेंगे number 3 hair problem को दूर करता है castroil friends castroil हमारी बहुत सी hair problems को दूर करने में भी helpful होता है जैसे की dandruff, hair fall, hair breakage massage करनी है अगर रात को massage करके आप सोते हैं और सुबह head wash करते हैं तो इससों आपको ज़्यादा benefit होगा आपकी hair problem सारी दूर हो चाहेंगी number 4 body pain या फिर joint pain होने पर भी castroil beneficial होता है शरीर की किसी भी अंग में जैसे की घुटने, सेर, कमर, बाजू आदी में दर्ध होने पर castroil से massage कीचे castroil से massage करने से पहले आपने इस soil को थोड़ा सा गुनगुना करना है फिर आपने इससे massage करनी है daily अगर आप इससे massage करेंगे थोड़े दिन तक आपकी body pain हमेशा के लिए ठीक हो चाहेगी number 5 stretch marks को remove करने के लिए भी castroil बहुत beneficial होता है friends, after delivery महिलाओं में ये समस्या देखी जाती है कि उन्हें stretch marks हो जाते हैं tummy पर हो जाते हैं, arms पर, legs पर इन portions पर जब आपके stretch marks हो जाते हैं तो आपको इसको remove करने के लिए castroil का इस्तेमाल करना चाहिए daily आपने थोड़े से oil को लेकर अपनी stretch marks portion पर लगाना है और उससे massage करनी है एक महिने के अंदर अंदर आपके stretch marks जो हैं बिलकुल remove हो जाएंगे number 6 breast cancer से बचाव करता है castroil friends, आज कल females में breast cancer की समस्या बहुत जाता हो रही है इस problem में breast में एक गांट बनने लग जाती है और breast hard हो जाती है जो कि breast cancer का रूप ले लेती है इससे बचने के लिए castroil से breast massage कीजिए इससे hardness दूर होगी और जो breast cancer का खत्रा है वो भी कम हो जाएगा friends, ये तो थे इसके benefits लेकिन हमने इसको इस्तेमाल करने के साथ किन साफधानियों का ध्यान रखना है खुछ साफधानियां बता देती हूं guys नमबर वन, pregnant ladies इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें friends अगर वो इसका इस्तेमाल करेंगे तो miscarriage होने का खत्रा पढ़ चाएगा नमबर टू कबच का रोगी तीन से चार दिन से ज़्यादा इसका सेवन ना करें ज़्यादा मात्रा वो ज़्यादा दिन इस्तेमाल करने से लूज मोशन, सेरदर, चक्कराना, जीमिचलाना जैसी समस्यां हो सकती हैं नमबर त्री अगर किसी को स्कीन अलर्जी हो तो वो इस ओयल का इस्तेमाल बिलकुल भी ना करें स्कीन पर कोई भी चीज अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उससे पहले अपनी हैंड पर लगा कर चेक ज़रूर कीजी क्योंकि सबकी शारीरिक प्रकृती अलग-अलग होती है कुछ लोगों को सूट करती है कोई चीज और कुछ लोगों को सूट नहीं करती तो अपनी हैल्थ अपनी स्कीन के अकॉर्डिंग ही केस्ट रॉयल का इस्तेमाल कीजी तो फ्रेंड अगर आपको मेरी ये वीडियो ये जानकारी पसंद आई है तो लाइक के बटन पर हिट कर दीजे कमेंट बोक्स पर जाकर कमेंट कीजे और मेरी वीडियो पसंद आने पर अपनी फ्रेंड्स, रेलेटिव, शोशल मीडिया, वोटसेप, फेस्बूक पर शेयर कीजे थैंक यू फूर वाचिंग, टेक केर, बाई बाई